हमारे पास मौका है वो कर दिखाने का जो अब तक हुआ नहीं।
क्या कर सकते?
A covert operation.
Your deadline is sunset.
क्या सोचा? Game on.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस चैनल Review Bazaar में एक बार फिर से। तो दोस्तों फाइनली सुपरस्टार akshay kumar की much awaited film bell bottom को रिलीज हुए आज 14 दिन हो चुके हैं और इन 14 दिनों में इस फिल्म ने 50% की ऑक्यूपेंसी के साथ बॉक्स ऑफिस पर कितने करोड़ की कमाई कर ली है, इस फिल्म का बॉक्स ऑफिस पर अभी तक वर्ल्ड वाइड कलेक्शन कितना हो चुका है और यह फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस पर हिट हो पाई है या नहीं, ये इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। तो अगर आप भी Akshay Kumar सर के डायहार्ट फैंस हैं और उनकी मच अवेटेड फिल्म सूर्यवंशी का इंतजार बेसब्री से कर रहे हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा ताकि आपको सूर्यवंशी से जुड़ी भी अपडेट्स मिलती रहे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों रंजीत एम तिवारी के डायरेक्शन में बनने वाली spy action drama film bell bottom, जिसे कि ऑडियंस की तरफ से काफ़ी पसंद किया जा रहा है। इस फिल्म में दोस्तों एक बार फिर से Akshay Kumar सर ने काफ़ी बेहतरीन काम किया है और उनका साथ देने के लिए इस फिल्म में लारा दत्ता और आदिल हुसैन ने भी बेहतरीन काम किया है। बताते चले दोस्तों आपको कि इस फिल्म को इंडियन बॉक्स ऑफिस पर लगभग 1800 स्क्रीन पर रिलीज किया गया था, जिसे कि इंडिया में अपने पहले दिन तो 2.5 करोड़ से भी ज़्यादा की ओपनिंग मिली और इंडियन बॉक्स ऑफिस पर 2021 और 20 में रिलीज होने वाली सबसे बड़ी बॉलीवुड फिल्म बनी। हालांकि दोस्तों काफ़ी कम स्क्रीन पर मिलने के बाद इस फिल्म ने अपने दूसरे दिन काफ़ी अच्छी कमाई की। इस फिल्म ने दोस्तों अपने शुरुआती एक वीक में ही इंडियन बॉक्स ऑफिस पर लगभग 22 करोड़ से ज़्यादा की कमाई नेट बॉक्स ऑफिस पर कर ली थी और लगभग 32 करोड़ से ज़्यादा की कमाई अपने पहले हफ्ते में वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर कर ली थी। अपने दूसरे हफ्ते में भी दोस्तों इस फिल्म को ऑडियंस की तरफ से काफी अच्छा रेस्पॉन्स मिला, क्योंकि दोस्तों इस फिल्म के सामने अमिताभ बच्चन सर की फिल्म चेहरे थी, इस वजह से इस फिल्म की जो स्क्रीन थी उसे और भी कम कर दिया गया। उसके बावजूद भी दोस्तों ये फिल्म अपने बॉक्स ऑफिस पर लगभग 5 करोड़ से ज्यादा की कमाई सेकेंड वीकेंड में करने में कामयाब रही। वहीं अगर बात की जाए इस फिल्म के 13 दिनों के टोटल बॉक्स ऑफिस की, तो दोस्तों इस फिल्म ने अपने शुरुआती 13 दिनों में इंडिया में 38 करोड़ से ज्यादा की कमाई ग्रॉस बॉक्स ऑफिस पर कर ली है। वहीं वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर दोस्तों इस फिल्म का जो कलेक्शन है वो 48 करोड़ रुपए का हो चुका है। Akshay Kumar सर की ये फिल्म दो ही दिनों में 50 करोड़ के आंकड़े को पार कर चुकी होगी और बॉक्स ऑफिस पर एक सुपर हिट फिल्म साबित हो रही होगी। आज दोस्तों इस फिल्म का बॉक्स ऑफिस पर 14वां दिन है, जहां पर इस फिल्म की ऑक्यूपेंसी काफी अच्छी है और आज भी ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर 1 करोड़ रुपए की कमाई करती हुई नजर आ रही है। इसी के साथ दोस्तों इस फिल्म का टोटल कलेक्शन 49 करोड़ का हो चुका होगा और Akshay Kumar सर की ये फिल्म हेटर्स की बोलती बंद कर चुकी होगी, क्योंकि दोस्तों आज के समय के 50 करोड़ भी लगभग 200 करोड़ से ज्यादा के मायने रखते हैं। तो दोस्तों आपको क्या लगता है अक्षय सर की ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर क्या कमाल करेगी? हमें अपनी राय कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। वहीं बताते चले दोस्तों आपको कि अक्षय सर की फिल्म सूर्यवंशी भी इस साल दिवाली के मौके पर रिलीज होने को तैयार हो रही है, जिसे कि बॉक्स ऑफिस पर 100% की ऑक्यूपेंसी खुलने के बाद ही रिलीज किया जाएगा। अब देखना यह होगा दोस्तों कि जिस तरह से bell bottom ऑडियंस को पसंद आई, सूर्यवंशी इंडियन बॉक्स ऑफिस पर क्या कमाल कर पाती है। आपको क्या लगता है दोस्तों सूर्यवंशी का बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शन कितना होगा, हमें जरूर बताइएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।